नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel में। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि आप योस्ट का SEO plugin use करके किस तरीके से wordpress ब्लॉग में साइट मैप क्रिएट कर सकते हैं और उसके जो भी सेटिंग्स है वो सब सेटअप कर सकते हैं और फिर हम उस साइट मैप को गूगल के सर्च कंसोल में कैसे सबमिट करना है वो भी आप लोगों को दिखाऊंगा। मैं दिखाने से पहले सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, wordpress का जो लेटेस्ट अपडेट है उसके साथ बाय डिफ़ॉल्ट wordpress में एक साइट मैप जनरेट होकर आता है। हालांकि वो जो साइट मैप है उस साइट मैप में काफ़ी सारे लिमिटेशंस है जिसके चलते बाय डिफ़ॉल्ट wordpress का जो डिफ़ॉल्ट साइट मैप है उसको मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ। इसके लिए आइदर आप रैंक मैथ का SEO plugin इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर योस्ट का SEO plugin इस्तेमाल करते हैं। रैंक मैथ का इस्तेमाल करके कैसे साइट मैप बनाना होता है उसके ऊपर मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अगर आप yoast SEO plugin use करते हैं या फिर करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें हमारे वेबसाइट या ब्लॉग में जाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे मेरे डेमो वेबसाइट में आ गया हूँ। तो आपके ब्लॉग में अगर yoast SEO plugin नहीं है तो आपको उस प्लगइन को पहले ऐड करना पड़ेगा। यहाँ पे आप सर्च कर दीजिए, हम इस प्लगइन को इंस्टॉल कर लेते हैं। अच्छा, एक्टिवेट करने से पहले मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि डिफ़ॉल्ट जो साइट मैप होता है वो क्या होता है, वो किस तरह से होता है। तो साइट मैप देखने के लिए आपको टाइप करना होता है sitemap dot X M L, ठीक है। तो ये मैंने प्रेस कर दिया इसको, तो देखिए बाय डिफ़ॉल्ट ये automatically W P dash sitemap dot X M L पे रीडायरेक्ट हो गया। तो ये wordpress का एक डिफ़ॉल्ट साइट मैप है जिसमें आप देख सकते हो पोस्ट, पेज, फिर एक दो टाइप के टेक्सोनोमीज आ गए, ठीक है। आप इसको अगर एनालाइज करना चाहते हो तो अंदर जाके इसको अच्छे से एनालाइज भी कर सकते हैं, मगर इसके काफ़ी सारे लिमिटेशंस है, मतलब हमारे पास ज़्यादा कंट्रोल्स नहीं है चीज़ों को को सेटअप करने का, तो इसलिए बाय डिफ़ॉल्ट हम इसको रिकमेंड नहीं करते। मगर हमको क्या करना है, जब भी हम कोई नया प्लगइन इंस्टॉल करेंगे तो इस साइट मैप को हमको डिसेबल करना है या फिर हम इसको इसको रिडायरेक्ट करना है। फिलहाल डिसेबल का ऐसा ऑप्शन कुछ आया नहीं है wordpress पे, मगर हमको इसको रिडायरेक्ट भी करना है। तो कैसे करना है वो भी मैं आपको इसमें दिखा दूंगा, ठीक है। तो फिलहाल मैं इस साइट मैप को यहाँ पे ओपन रखता हूँ और हम चलते हैं हमारे ब्लॉग के डैशबोर्ड में, जहाँ पे हमको yoast SEO plugin को इंस्टॉल करना है। तो हमने शायद इसको इंस्टॉल कर लिया था, अभी हमको इसको एक्टिवेट करना है। तो हम इसको यहाँ पे एक्टिवेट कर दिया हमने। तो yoast SEO plugin हमारा एक्टिवेट हो गया। लेफ्ट साइड में जाएंगे, यहाँ पे SEO बोल के एक ऑप्शन होगा, हम यहाँ पे चले जाते हैं। तो yoast SEO का जो इंटरफेस है वो रैंक मैथ जैसा इतना डिटेल्ड या फिर इतना इजी टू अंडरस्टैंड नहीं है। इजी है, मगर इसमें आपको मुझे जितना लगा कि रैंक मैथ से ज़्यादा कम कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग्स का ऑप्शन है। रैंक मैथ में बहुत ही डिटेल लेवल में हम कर सकते हैं। तो योस्ट और रैंक मैथ में कौन सा आपको यूज़ करना है वो आप आपके हिसाब से देख लीजिए। हाँ, SEO और मतलब ऑप्शंस के पॉइंट ऑफ व्यू मुझे रैंक मैथ प्लगइन अच्छा लगता है। इनफैक्ट मैं ज़्यादातर ब्लॉग्स में रैंक मैथ ही यूज़ करता हूँ।
तो आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे फीचर वाले टैब में आना है और थोड़ा सा स्क्रॉल करके आप जब नीचे आओगे तो आप देखोगे एक्सएमएल साइट मैप का यहाँ पे एक ऑप्शन है जो बाय डिफ़ॉल्ट ऑन रहता है। तो आप क्वेश्चन मार्क पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे सी एक्सएमएल साइट मैप बोल के क्लिक कर दीजिए। तो जैसे हमने yoast seo plugin को इंस्टॉल किया, ऑटोमेटिकली यहाँ पे एक्सएमएल साइट मैप जनरेट हो गया। हमको जनरेट करने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे ऑटोमेटिकली वो इंस्टॉल रहता है। तो अब हमारा जो साइट मैप है वो इस तरीके से जनरेट हो गया। तो हम क्या करेंगे, हम हमारा जो wordpress का जो डिफ़ॉल्ट साइट मैप का पेज है उसको एक बार प्रेस करके देख लेंगे कि वो है या नहीं है। तो जैसे मैंने उसको प्रेस किया तो वो ऑटोमेटिकली योस्ट एसईओ वाले साइट मैप पे रीडायरेक्ट हो गया। तो इसका मतलब यह है कि yoast seo plugin में आप जब साइट मैप बनाते हो तो wordpress का जो डिफ़ॉल्ट एसईओ प्लगइन है वो ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट होता है, आपको एक्स्ट्रा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो हमारा साइट मैप यहाँ पे बन गया। मगर yoast seo में क्या है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे पोस्ट आ गया, पेज आ गया और ये टीसीबी लाइट बॉक्स बोल के एक एक्स्ट्रा एलिमेंट आ गया जो मुझे साइट मैप में नहीं दिखाना है। तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमको साइट मैप का जो कॉन्फ़िगरेशन है, सेटिंग्स है, वो करना पड़ेगा। yoast seo में हम क्या करते हैं, साइट मैप के लिए अलग से सेटिंग्स नहीं होता है। आपको यहाँ पे सर्च अपीयरेंस में जाना है, अच्छा, और यहाँ पे आपको जो ओवरऑल सेटिंग्स है उस चीज़ को कॉन्फ़िगर करना है। ऑटोमेटिकली साइट मैप आपका रिफ्रेश हो जाएगा। जैसे कंटेंट टाइप्स है, कंटेंट टाइप्स में मैं पोस्ट को दिखाना चाहता हूँ, फिर पेजेस को दिखाना चाहता हूँ, फिर मान लीजिए यहाँ पे कुछ थ्राइव सिंबल है, टीसीबी सिंबल है, तो इसको मैं नहीं दिखाना चाहता हूँ, तो आप इसको सीधा नो कर दीजिए। फिर थ्राइव लाइट बॉक्स बोल के एक है, इसको भी मैं नहीं दिखाना चाहता हूँ, फिर आप इसे ऐसे सेव कर दीजिए। तो हमारा भी जो एलिमेंट है वो समथिंग टीसीबी अंडरस्कोर कुछ है, मैं बस एक बार जाके देख लेता हूँ इसको। हाँ, ये लाइट बॉक्स का ही है, मैं भी रिफ्रेश करता हूँ इस पेज को। तो आप देख सकते हो कि वो लाइट बॉक्स वाला जो पेज फॉर्मेट है वो हट गया। क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ से जाके उसको डिजेबल कर दिया, नो कर दिया। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, फिर आपका मीडिया, अच्छा इस वाले सेगमेंट को बिल्कुल टच मत कीजिएगा। फिर टैक्सोनॉमीज, टैक्सोनॉमीज में सेम है, आपको अगर कैटेगरी को साइट मैप में दिखाना है तो आप दिखा सकते हैं। ये एक डेमो ब्लॉग है, यहाँ पे अभी तक कोई कैटेगरी है नहीं तो इसलिए साइट मैप दिखाया नहीं जा रहा है, मगर बाय डिफ़ॉल्ट आप इसको नो करके रखिए। टैग्स इसको भी आप नो करके रखिए। फॉर्मेट्स कुछ नहीं है तो डिजेबल करके रखिए। सिम्बल्स ये भी नो करके रखिए। जितने भी आपके पोस्ट या पेज मतलब इंडेक्सेबल चीज़ें हैं सिर्फ उनको रखिएगा, बाकी जो भी इंडेक्सेबल चीज़ें नहीं है जिसमें कंटेंट नहीं है, फिर कोई स्ट्रक्चर नहीं है, उन चीज़ों को डी इंडेक्स करके रखिएगा। अदर देन क्या होगा कि आपके जो वेबसाइट का जो index number of index pages है वो बढ़ जाएंगे और गूगल को अननेसेसरी पेजेस मिलेंगे जो आपके वेबसाइट के लिए हानिकारक हो सकता है। फिर यहाँ पे आर्काइव्स बोल के भी ऑप्शन है, तो आर्काइव सेटिंग्स रखना है तो वो भी रख सकते हैं, या फिर इसको भी आप डिसेबल करके रख सकते हैं। डेट आर्काइव्स ये भी डिसेबल करके रख सकते हैं, ठीक है। तो हमारे साइट में भी सिर्फ वही यूआरएल्स होने चाहिए जिनको मैं सर्च इंजन में इंडेक्स करवाना चाहता हूँ। तो ये एक नीट एंड क्लीन सब साइट मैप बन चुका है, ठीक है।
अब इस साइट मैप को कैसे सबमिट करना है, सीधा इस यूआरएल को यहाँ पे कॉपी कर लीजिए। और जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में भी आपको दिखाया कि आपको गूगल के सर्च कंसोल में लॉगिन करना है। लॉगिन करके जो भी आपका प्रॉपर्टी है, वेबसाइट है, उसको ऐड करना है, वेरीफाई करना है। तो लेफ्ट साइड में आपको ऐसे साइट मैप का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपका वेबसाइट है ऑटोमेटिक आएगा। आपको सिर्फ साइट मैप का यूआरएल ऐसे सबमिट करना है। तो अगर आपका साइट मैप का URL sitemap underscore index dot X M L है तो आप यही सबमिट कीजिए। अगर आप wordpress का डिफॉल्ट साइट मैप यूज़ कर रहे हैं W P dash site map dot X M L, तो आपको वही सबमिट करना पड़ेगा। सबमिट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे कि गूगल अपना टाइम लेगा और उसके बाद जैसे ही वो अपने साइट मैप को क्रॉल करेगा तो यहाँ पे सारी डिटेल्स को लिस्ट आउट कर देगा। ठीक है, तो ये था डिटेल में yoast seo plugin को इस्तेमाल करके किस तरीके से आपको साइट मैप क्रिएट करना है। साथ ही साथ wordpress का जो डिफ़ॉल्ट साइट मैप है वो yoast seo plugin का साइट मैप पे ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट हो जाता है, आपको करने की कुछ ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो इस वीडियो को यहीं पे रखते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.